हलो एस्पी देंस स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में आज हम पढ़ेंगे number of players on each side यानि जो भी खेले होती है different sports होती है वहाँ पे हर एक टीम में कितने players होते हैं वो हमें पढ़ने हैं ठीक है तो बहुत ही जाला छोटा सा topic है I think एक minute के round video बनेगी तो बस आप फटा-फट से paper pen उठाएं और video के साथ में notes बनाना start करें क्योंकि होगा क्या ना यह आपको books में भी मिल जाएगा but books से पढ़ना और notes से पढ़ना दिन रात का फरक होता है तो यह जो static वाला part है इसके तो आपको notes बनाने पढ़ेंगे otherwise book से पढ़ना वो छोटा-छोटा सा वहां लिखा होता है वो बहुत मुश्किल होता है याद करना है अब देखें बैटमेंटन के बाद करें तो एक से दो players होते है tennis के बाद करें इसमें भी एक या दो players होते है single doubles होता है na table tennis में भी ऐसे ही होता है एक या दो होते है chess में एक होता है chess आपने देखा है one to one खेली जाती है है ना कोई भी group में देखा है doubles में देखा खेली जाती है नहीं polo, polo में 4 होते है basketball 5 होते है Wally ball 6, water polo और 7, water polo- kabaddi में 7, और यह याद करने वाले, यह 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 याद करने वाले, त्युक्रियों कि इनमें भूलने के चांसर होते हैं, चेस तक आप याद कर लोगे, polo भी polo में 4 होते हैं किसी में 4 फोली, वह याद कर लोगे, पर यह last वाले, बिलेव में बहुत ज़दा confusion होता है इन में जाद रखना वॉल्यवाल हाथों से खेलते हैं वो उपर कुछ उसको हिट करते हैं वॉल को तो उसमें 6 होते हैं बास्केट बॉल पांच वाटर पोलो एंड कबड़ी 7 क्रिकेट फुटबॉल होकी 11 ठीक है अब देखिए छोटना स इस्टेग्राम पे भी फॉल्यो कर सकते हैं दोनों का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है प्लस वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सुब्स्क्राइब करें बैल आइकन को प्रस करें सो एट मैं जसे को वीडियो प्लोड करू सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही अब हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में तो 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 चैनल के लिए इतना ही अब हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में so that's it and see you soon